पिछले करीब डेढ़ महीने से देश में जो सबसे बड़ा चर्चा का मुद्दा है वो ये है कि किस कॉरपोरेट हाउस ने किस पॉलिटिकल पार्टी को कितना चंदा दिया। और ये सब हो इसलिए रहा है क्योंकि Supreme Court की एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने 15 फरवरी 2024 को Electoral Bonds की जो स्कीम थी उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया। और अब फाइनली 21 मार्च 2024 को जनता के सामने सारा डेटा आ चुका है कि किस पॉलिटिकल पार्टी ने किस कॉर्पोरेट हाउस से डोनेशन ली। और ये सब हुआ है क्योंकि एसबीआई ने फाइनली थोड़ा डराने धमकाने के बाद, थोड़ा कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की धमकी के बाद ही सही डेटा जो है वो पूरी तरीके से रिलीज कर दिया है।
If your lordship say give uh, anything more, everything will be given. There's no question.
SBI's attitude appears to be, you tell us to disclose a particular detail and we'll disclose it. That's not the, that's not fair process.
But अब इस पूरे शोर शराबे में आपको एक बात ध्यान रखने की ज़रूरत है और वो ये है कि जो Electoral Bonds की स्कीम है ये कोई नई स्कीम नहीं रही, ये 2018 में नोटिफाई हुई थी, यानी कि 2019 का जो जनरल इलेक्शन है वो हो चुका है इसी स्कीम के थ्रू, और 2024 का जो इलेक्शन है वो भी इसी स्कीम के थ्रू होगा, क्योंकि अब तक जितनी फंडिंग पॉलिटिकल पार्टीज को आनी थी वो आ चुकी है ऑलरेडी। पर इस स्कीम के 5-6 साल में आपने स्कीम के बारे में इतनी चर्चा नहीं सुनी होगी, ज़रूर स्टार्टिंग में हुई थी, थोड़ी बहुत बीच में भी हुई क्योंकि जब ये मैटर Supreme Court में गया था, लेकिन उसके बाद ये हुई नहीं, क्योंकि ऐसा है कि जो अपोजिशन पार्टीज जो कि आज इस स्कीम को बोल रही हैं कि चंदा लो धंधा लो, एक्सटॉर्शन स्कीम,
बेसिकली जो Narendra Modi जी ने Electoral Bond का कॉन्सेप्ट रखा है वो दुनिया का सबसे बड़ा एक्सटॉर्शन रैकेट है।
वो भी इसी स्कीम के थ्रू, Electoral Bonds के थ्रू ही अपनी पॉलिटिकल फंडिंग ले रहे थे। और रही बात रूलिंग पार्टी की, तो स्कीम तो उन्हीं की है, तो वो तो इसे शुरू से डिफेंड कर रहे हैं। उनका कहना शुरू से यही है कि इससे डोनर्स की जो प्रिवेसी है वो बनी रहेगी और साथ ही में जो पॉलिटिक्स में ब्लैक मनी आया करता था वो भी अब कम हो गया है। एंड अगर अब आपको लग रहा है कि ये मैटर अभी अभी Supreme Court में चैलेंज हुआ होगा और Supreme Court ने अभी जजमेंट दे दी, तो ये भी गलत अजम्पशन है, क्योंकि जब ये स्कीम आई थी तभी ये चैलेंज हो चुकी थी Supreme Court में और ये Supreme Court में ऑलरेडी बहुत समय से पेंडिंग है। पर अब आप पूछ सकते हो कि फिर आप ही बता दो कि चिंगारी लगी कहाँ से थी। तो देखो, ये चिंगारी लगी थी 15 अक्टूबर 2023 को और ये लगाई थी एडवोकेट प्रशांत भूषण ने, जो कि रिप्रेजेंट कर रहे थे एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स, जो कि एक एनजीओ है, जो कि मेन पिटिशनर्स थे इस पूरी स्कीम को चैलेंज करने के लिए। और उस दिन हुआ ये था कि जो सीनियर एडवोकेट प्रशांत भूषण जी हैं वो जाते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के कोर्ट में और वहाँ पर वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के आगे मेंशन करते हैं कि ये जो Electoral Bond Scheme का मैटर है ये ऑलरेडी Supreme Court में काफ़ी टाइम से पेंडिंग है और देश में नए जो इलेक्शन हैं यानी कि 2024 के जो इलेक्शन है वो आने वाले हैं, इसलिए प्लीज़ इसे डिसाइड किया जाए। और इस स्टेज पर chief justice of India decide करते हैं कि हाँ, इस मैटर को सुना जाएगा और वो रेफर करते हैं इस मैटर को एक 5 जज कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को, जो कि 31 अक्टूबर को इसे सुनना शुरू कर देती है। और जब ये हेयरिंग फाइनली शुरू होती है तो कोर्ट में घमासान युद्ध का माहौल हो जाता है, क्योंकि दोनों साइड से बहुत ही सीनियर और प्रोमिनेंट लॉयर्स थे और दोनों साइड से मल्टीपल लॉयर्स थे और सबने अपनी आर्ग्यूमेंट्स रखी, जो कि चली करीब 10 घंटे करीब, 2 दिन के बीच ये पूरी आर्ग्यूमेंट्स खत्म हुई। एंड फाइनली कोर्ट जो है यहाँ पर फैसला अपना रिजर्व करता है और 15 फरवरी 2024 को इस फैसले को सुनाया जाता है। एंड इस वीडियो को बनाने का मेरा उद्देश्य ये है कि पिछले डेढ़ महीने में जब से ये जजमेंट आई है, बहुत सारी बातें हुई हैं Electoral Bond Scheme पर, बहुत सारी बातें हुई हैं उसके प्रोज एंड कॉन्स पर, बहुत सारी बातें हो गई हैं जो डेटा रिलीज हुआ है उसके ऊपर, लेकिन एक्चुअली जजमेंट क्या थी उस पर बहुत कम बात हुई है। एंड इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक आखिरी बात और कहना चाहता हूँ और वो ये है कि क्योंकि यहाँ पर मैं जजमेंट डिस्कस करूँगा तो मैं उसके साथ बहुत सारा लॉ डिस्कस करूँगा, बहुत सारे सेक्शन डिस्कस करूंगा जो कि शुरू में आपको लग सकता है कि कंफ्यूजिंग होंगे, लेकिन मैं इस बात की गारंटी आपको दे रहा हूँ कि अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेंगे तो आपको इतना कुछ सीखने को मिल जाएगा कि आपको मज़ा आ जाएगा। और ये बात आप कमेंट सेक्शन में मुझे खुद बताओगे। एंड साथ ही मैं आपको एक और गारंटी देता हूँ कि देश के संविधान के बारे में भी आपको नई नई बातें आज जानने को मिलेंगी। तो अब आइए शुरू करते हैं। तो अब देखिए, किसी भी जजमेंट को समझने से पहले आपको इतनी सी बात समझनी होगी कि अगर जजमेंट आई है तो इसका मतलब कोई पिटिशनर आया था कोर्ट, और अगर कोर्ट कोई व्यक्ति आया है तो उसे किसी चीज़ से प्रॉब्लम होगी ना। तो यहाँ पर भी पिटिशनर आए थे, उन्हें भी कुछ प्रॉब्लम थी और उन्हें प्रॉब्लम थी सरकार से। और प्रॉब्लम सरकार से ये थी कि सरकार एक बुके ऑफ अमेंडमेंट लाई थी, एक दो नहीं बहुत सारी अमेंडमेंट लाई थी, जिनको पिटिशनर्स कह रहे थे कि ये सारी जो अमेंडमेंट है ना ये तो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल। एंड सरकार सिर्फ यहाँ पर मल्टीपल कानूनों में अमेंडमेंट नहीं लेकर आई थी, वो एक बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से अमेंडमेंट लेकर आए थे। वो लेकर आए थे एक मनी बिल। अब मनी बिल क्या होता है ये समझने के लिए आपको आना होगा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 110 यानी कि 110 में, जहां पर मनी बिल को डिफाइन किया हुआ है। एंड जैसा कि इस बिल का नाम बता रहा है मनी बिल, यानी कि कुछ ना कुछ मनी से रिलेटेड होगा। तो यही है बेसिकली, कोई भी चीज़ जहां पर आप टैक्सेशन से रिलेटेड कोई अमेंडमेंट लाना चाहते हैं, या आप कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसे निकालना चाहते हैं, डालना चाहते हैं, या कुछ भी मनी रिलेटेड करना चाहते हैं, तो उसको मनी बिल के थ्रू लाया जाता है। एंड अगर अब आपको लग रहा है कि मनी बिल लाने से क्या फ़र्क पड़ता है, तो फ़र्क पड़ता है, क्योंकि जब आप एक ऑर्डिनरी बिल लेकर आते हैं पार्लियामेंट में तो आपको उस पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस से उस बिल को पास कराना होता है, यानी कि लोकसभा से भी और राज्यसभा से भी। लेकिन जब आप मनी बिल लेकर आते हैं तो सबसे पहले तो सिर्फ वो इंट्रोड्यूस ही डायरेक्टली होता है लोकसभा में, और अगर वो लोकसभा से पास हो गया तो उसके बाद वो राज्यसभा भेजा तो जाता है, लेकिन राज्यसभा पास करे या ना करे वो एक ही बराबर है, यानी कि राज्यसभा बहुत हद तक एलिमिनेट हो जाती है। तो यहाँ तक आपको इतना तो समझ आ गया होगा कि ये मनी बिल लाने का तरीका है ये एक स्ट्रेटेजिक मूव है, और ये स्ट्रेटेजिक मूव जनरली गवर्नमेंट तब लेके आती है जब उन्हें लगता है कि राज्यसभा में जो बिल है वो अटक सकता है और शायद उनके पास राज्यसभा मेजोरिटी इस पर्टिकुलर मैटर पर ना हो। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि जो आर्टिकल 110 ऑफ the Indian constitution है उसका क्लॉज 3 ये कहता है कि एक बिल मनी बिल है या नहीं है, इसका जो फाइनल डिसीजन होगा वो लोकसभा के स्पीकर लेंगे। और जो लोकसभा के स्पीकर होते हैं वो आपको और मुझे पता है कि वो रूलिंग पार्टी के ही मेंबर होते हैं। हालांकि इस देश में पुराना इतिहास ये था, एक कन्वेंशन हुआ करती थी कि जो लोकसभा के स्पीकर है उन्हें ऑपोजिशन में से किसी को बनाया जाता था, लेकिन अब वो है नहीं। तो बेसिकली जो मनी बिल डिसाइड करने वाला व्यक्ति होता है वो रूलिंग पार्टी का ही एक मेंबर होता है। और जो यहाँ पर पिटिशनर्स थे उनको इन अमेंडमेंट से तो प्रॉब्लम थी ही, लेकिन उनको ये अमेंडमेंट का जो लाने का तरीका था एक मनी बिल के थ्रू, उससे भी प्रॉब्लम थी, क्योंकि उनका कहना ये था कि ये इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए लाए गए हैं, जो अमेंडमेंट्स लाए गए हैं इन्हें मनी बिल के थ्रू नहीं लाया जा सकता और ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीका है। बट क्योंकि ये जो मनी बिल का मुद्दा है ना वो सिर्फ इस पर्टिकुलर केस में नहीं है, वो और भी केसेस में है, इसलिए Supreme Court की एक 7 जज बेंच इस मैटर को सुनने वाली है और वो डिसाइड करेंगे आर्टिकल 110 को इंटरप्रेट कर कर कि मनी बिल का स्कोप क्या होना चाहिए। बट वो मुद्दा अभी सुना नहीं जा रहा है और इसीलिए सीनियर एडवोकेट प्रशांत भूषण ने भी यहाँ पर एक स्ट्रेटेजिक मूव चला। उनको ये बात रियलाइज हो गई थी कि ये मैटर जो है एक 7 जज बेंच को रेफर किया हुआ है और अभी ये सुना नहीं जा रहा है, यानी कि कब ये सुना जाएगा उसके बाद जाके ये Electoral Bonds की स्कीम है इस पर कोई डिसीजन आएगा। तो इसे कट शॉर्ट करने के लिए उन्होंने ये क्लियर कर दिया कि वो फिलहाल ये मनी बिल का जो इशू है उसे प्रेस नहीं कर रहे और Supreme Court जो है वो Electoral Bond की जो स्कीम है उस पर डायरेक्ट डिसीजन दे दे अमेंडमेंट्स के चैलेंज के बेसिस पर।
And the issue about whether they could have been brought through the Finance Act or not, I am not pressing right now, though we have taken that issue in our petition. But I am not pressing it for the reason that I want this case to be decided before the elections. I don't want, because I know that your lordship has issued the finance bill issue.
to a seven-judge bench, and I don't want this to await that.
तो अब मुझे ऐसा लग रहा है कि एटलीस्ट आपको ये समझ आ गया होगा कि जो अमेंडमेंट्स आई वो किस तरीके से आई और पिटिशनर्स को यहाँ क्या प्रॉब्लम थी और इसके आगे क्या प्रोसीजर रहा। लेकिन ये एक्चुअली अमेंडमेंट्स थी क्या, अब इसे समझ लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो सबसे पहली, सबसे इंटरेस्टिंग और इस पूरी इलेक्टोरल स्कीम की जो बेडरॉक अमेंडमेंट आई थी वो आई थी आरबीआई एक्ट में, यानी कि reserve bank of India act में। अब reserve bank of India act में गवर्नमेंट ने क्या किया, उन्होंने सेक्शन 31 में एक प्यारा सा क्लॉज 3 डाल दिया। एंड ये जो सेक्शन 31 है ना, ये आरबीआई के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्शन है, क्योंकि इसी सेक्शन के सब सेक्शन 1 से आरबीआई एक्ट के पास पावर आती है करेंसी नोट्स इशू करने की, जो कि और कोई बैंक कर नहीं सकता। और इसे पार्लियामेंट ने नहीं छेड़ा, इसे सेंट्रल गवर्नमेंट ने नहीं छेड़ा। लेकिन क्लॉज 3 उन्होंने एक इंट्रोड्यूस किया जिसमें उन्होंने ये कहा कि देखो आरबीआई जी करेंसी वगैरह तो आप इशू कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम एक नया प्यारा सा छोटा सा एक इंस्ट्रूमेंट और लाने लगे हैं जिसका नाम हम प्यार से देते हैं Electoral Bond. और ये जो Electoral Bond हम ला रहे हैं ना, इसमें हमें आपकी कुछ खास ज़रूरत है नहीं। ये जो है कोई भी स्केड्यूल्ड बैंक इशू कर सकता है। अब स्केड्यूल्ड बैंक क्या होता है, जो आरबीआई एक्ट है उसके पीछे एक स्केड्यूल है और इस स्केड्यूल में जितने बैंक का नाम दिए हुए हैं वो सब स्केड्यूल्ड बैंक है। और इन अमेंडमेंट्स के बाद जब Electoral Bond Scheme को नोटिफाई करना था तो सरकार ने इसी 31(3 को यूज़ किया था, और जो स्केड्यूल्ड बैंक उन्होंने चूज़ किया था वो और कोई नहीं, वो था state bank of India. But इस अमेंडमेंट को लाने से पहले सेंट्रल गवर्नमेंट ने आरबीआई से कंसल्टेशन भी की थी और आरबीआई ने इस पर्टिकुलर अमेंडमेंट को क्लियरली अपोज किया था। और आरबीआई ने गवर्नमेंट को ये कहा कि जो आप अमेंडमेंट ला रहे हैं इससे होगा क्या, इससे जो आरबीआई की जो सोल अथॉरिटी है करेंसी पर और इंस्ट्रूमेंट्स पर वो कम हो जाएगी, लोगों का जो भरोसा है वो आरबीआई से हट जाएगा। और साथ ही उन्होंने ये पॉइंट भी रखा कि जो आप Electoral Bonds ला रहे हैं इसे लाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि अगर आपको इलेक्टोरल फंडिंग ही करवानी है और वो वाइट मनी चाहिए आपको तो आप वो चेक से, डिमांड ड्राफ्ट, इन सबसे करवा सकते हैं, Electoral Bond की क्या ज़रूरत है। पर गवर्नमेंट ने आरबीआई के इस रिस्पॉन्स को देखते हुए 30 जनवरी 2017 को आरबीआई को भी एक लेटर लिख दिया और उनको ये समझाया कि देखो आरबीआई जी, आप हमारी भावनाओं को समझ नहीं पा रहे हैं ढंग से, हम क्या कहना चाहते थे आपको समझ नहीं आया है, Electoral Bonds जो है वो नीड ऑफ the our है, इसलिए वो तो आएंगे, और इसी बेसिस पर ये अमेंडमेंट भी हो गई। अच्छा जी, ये तो थी पहली अमेंडमेंट। अब आपने ये समझ ली तो अब आ जाओ दूसरी अमेंडमेंट। दूसरी अमेंडमेंट हुई कंपनीज एक्ट 2013 के सेक्शन 182 में। अब पहले ये सेक्शन 182 क्या कहता था, ये कहता था कि देखो पॉलिटिकल पार्टीज को कंपनीज जो हैं वो डोनेट कर सकती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन उस पर लिमिटेशन है। लिमिटेशन ये है कि जो एक कंपनी है इसका जो नेट प्रॉफिट है उसकी एवरेज जो आएगी 3 साल की, उसका 7.5% जो है सिर्फ उतना ही डोनेट हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं, यानी कि एक मैक्सिमम सीलिंग लगी हुई थी। एंड साथ ही में सेक्शन 182 का सबसेक्शन 3 कहता था कि ठीक है आप डोनेट कर लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन जो आपकी एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनेगी ना कंपनी की, उसमें आप बता देना कि आपने कितने पैसे डोनेट करे और किस पॉलिटिकल पार्टी को करे। बट सरकार ने यहाँ पर अमेंडमेंट लाके क्या किया, पहले तो उन्होंने जो नेट प्रॉफिट 7.5% की कंडीशन थी इसे हटाया, जिसका मतलब ये था कि अब कोई भी कॉर्पोरेट जो है वो कितना भी चाहे पैसा जो है डोनेट कर सकता है किसी पॉलिटिकल पार्टी को। और इसी के साथ इन्होंने सेक्शन 182 सब सेक्शन 3 में जो रिक्वायरमेंट थी कि पॉलिटिकल पार्टीज को अगर कोई कॉर्पोरेट डोनेट कर रहा है तो उसे बताना होगा कि किस पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट किया गया है, उस रिक्वायरमेंट को भी ओमिट कर दिया गया। सिर्फ इतना रखा गया कि जो टोटल अमाउंट आपने डोनेट किया है वो बता देना, और इसके थ्रू सेकेंड अमेंडमेंट जो थी वो कंप्लीट कर दी। एंड इसके बाद जो तीसरी अमेंडमेंट आई वो आई रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के सेक्शन 29 सी में।
अब ये सेक्शन 29 सी बेसिक सी बात कहता था कि जो भी पॉलिटिकल पार्टीज़ को फंडिंग आ रही है वो उनको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के आगे डिक्लेयर करनी होगी, किसने दी, कहाँ से आई, ये सब बताना पड़ेगा, बेसिक सी बात थी। और सरकार को इससे कोई खास प्रॉब्लम थी नहीं, उन्होंने 29 सी को कुछ ज़्यादा छेड़ा नहीं। उन्होंने ये कहा कि ठीक है, जो चल रहा है जैसा चल रहा है वैसे चलने दिया जाए, पॉलिटिकल पार्टीज़ को जो फंडिंग आ रही है वो उनको बतानी ही चाहिए इलेक्शन कमीशन को। बस एक छोटी सी कंडीशन उन्होंने ऐड कर दी कि जो फंडिंग Electoral Bond से आई है वो बताने की कोई खास ज़रूरत है नहीं। एंड जैसे आरबीआई ने जब आरबीआई एक्ट अमेंड हो रही थी उस पर ऑब्जेक्शन ली थी, वैसे ही इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इस पर्टिकुलर एक्ट की अमेंडमेंट पे ऑब्जेक्शन ली। उन्होंने सरकार के आगे ये बात रखी कि देखिए आप जो ये ट्रांसपेरेंसी वाला पार्ट हटा रहे हैं, ये कह रहे हैं कि Electoral Bond से जो डोनेशन होगी उसे डिस्क्लोज करने की जरूरत नहीं है, इससे तो पीछे जा रहे हैं हम, ट्रांसपेरेंसी जो है वो रेट्रोग्रेड हो रही है। और साथ ही में आपने कंपनीज एक्ट में भी अमेंडमेंट ले आए हैं जहाँ पर आपने अनलिमिटेड डोनेशन अलाउ कर दी है, इससे तो ब्लैक मनी बढ़ जाएगा इलेक्शन में। आप कह रहे हैं कि आप ब्लैक मनी को रोकना चाहते हैं, ये कैसे चलेगा? पर फिर सरकार ने आरबीआई को कहा कि
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
एंड इवेंचुअली वो अमेंडमेंट लेकर आ गए। एंड अब फाइनली यहाँ पर जो अमेंडमेंट्स की कहानी थी वो समाप्त होती है और अब हम चलते हैं जजमेंट पर। देखिए यहाँ पर इन सभी अमेंडमेंट्स की जो थी कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी चैलेंज हुई थी और Supreme Court जब डिसीजन देता है या फॉर that matter कोई भी कोर्ट डिसीजन देता है तो वो पहले इशू फ्रेम कर देते हैं, उस इशू पर दोनों साइड जो है अपनी आर्ग्यूमेंट करती हैं और फिर फाइनली कोर्ट उस पर डिसीजन देता है। और अब इसी एग्जैक्ट पैटर्न के थ्रू हम वीडियो को आगे बढ़ाएंगे। इस पर्टिकुलर मैटर में कोर्ट ने दो इश्यूज फ्रेम किए थे, हम दोनों इश्यूज को इंडिविजुअली डील करेंगे। पहले हम समझेंगे कि पिटिशनर ने क्या आर्ग्यूमेंट करी, रिस्पोंडेंट ने क्या आर्ग्यूमेंट करी और फाइनली कोर्ट का उस पर्टिकुलर इशू पे क्या डिसीजन था, अब हम ऐसे समझेंगे। तो अब देखिए यहाँ जो मैं पहला इशू डिस्कस करने वाला हूँ, वैसे वो जजमेंट में दूसरा इशू है लेकिन मैं उसे पहले डिस्कस कर रहा हूँ, वो ये है कि जो ये अमेंडमेंट्स आई हैं और जो Electoral Bond की स्कीम आई है इसकी वजह से जो एनोनिमिटी क्रिएट हो रही है, यानी कि जो डोनर है जो डोनेट कर रहा है उसके बारे में वोटर्स को पता चल रहा नहीं है, क्या ये आर्टिकल 19(1A of the Indian constitution यानी कि freedom of speech and expression की जो राइट है उसे वॉयलेट कर रहा है या नहीं। एंड अब इस इशू पे पिटिशनर्स की तरफ से ये आर्ग्यूमेंट स्टार्ट करी सीनियर एडवोकेट प्रशांत भूषण ने, और उन्होंने कोर्ट के आगे ये बात रखी कि जो स्कीम है इसको लाने का कोई बेसिस ही नहीं है, क्योंकि स्कीम का पूरा ऑब्जेक्टिव जो बताया जा रहा है वो ये है कि इससे ब्लैक मनी कम हो जाएगा। और ये बात ठीक है कि Electoral Bonds जो है बैंकिंग चैनल्स के थ्रू ट्रांसफर होंगे, लेकिन इस स्कीम के थ्रू कोई कैश ट्रांजैक्शन मना थोड़ी कर रहा है, वो तो थी और वो चल ही रही है, तो अभी भी कोई कर सकता है, तो ब्लैक मनी कहाँ से कम हुआ। एंड इसी के साथ उन्होंने ये सबमिशन भी दी कि जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट का 29C है और कंपनीज एक्ट का 182(3 जो था, जहाँ पर डिमांड की जाती थी कि पॉलिटिकल पार्टीज बताएं कि उन्हें फंड कहाँ से आ रहा है, वो सब कुछ था डिस्क्लोजर ऑफ इन्फॉर्मेशन के लिए। और अब ये Electoral Bond जो स्कीम ले आए हैं इससे वो कंप्लीटली वॉयलेट हो रहा है। एंड इसी के साथ गवर्नमेंट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और आरबीआई ने जो ऑब्जेक्शन रेज की थी उनको तो बिल्कुल ही नकार दिया। और सीनियर एडवोकेट प्रशांत भूषण की आर्ग्यूमेंट्स खत्म होने के बाद आते हैं सीनियर एडवोकेट Kapil Sibal, और वो जो आर्ग्यूमेंट्स होती हैं वो थोड़ी सी एक लेवल ऊपर होती हैं। वो ये कहते हैं कि जो ये कॉर्पोरेट फंडिंग है ये तो क्लियरली वॉयलेटिव है आर्टिकल 19(1A के, क्योंकि कॉर्पोरेट्स तो सिटीजन थोड़ी हैं, उनके पास कोई वोटिंग राइट्स नहीं है, वोटिंग राइट्स तो इंडिविजुअल्स के पास हैं, अगर वो डोनेशन करते हैं तो समझ आती है, कॉर्पोरेट्स किस बात की डोनेशन कर रहे हैं।
This constitution is for the citizens of this country to participate in the election. The corporate sector is not a voter. The citizen is the voter.
The citizen should be entitled, is entitled to contribute.
और इसी के साथ उन्होंने ये सबमिशन भी दी कि जो Electoral Bonds की स्कीम है इसकी वजह से इन्फॉर्मेशन कंप्लीटली ब्लॉक नहीं हो रही है, जो ये कह रहे हैं कि एनोनिमस हो जाएगा वो नहीं हो रहा है, इसकी वजह से इन्फॉर्मेशन एसिमेट्री हो रही है, जिसका मतलब ये है कि जो वोटर है, इंडिविजुअल है, जो सिटीजन है, उसे पता नहीं चल रहा कि पॉलिटिकल पार्टीज को कहाँ से फंडिंग आ रही है, लेकिन जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसे तो सब पता है, क्योंकि फंडिंग इवेंचुअली आनी है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास, और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया किसका है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट का है, तो उनको तो सब कुछ पता है। एंड सीनियर एडवोकेट Kapil Sibal के बाद आती है बारी एडवोकेट शादान फरासत की, जिनकी मैं आपको सिर्फ एक आर्ग्यूमेंट बताऊंगा, लेकिन वो अपने आप में एक बड़ी इंटेलिजेंट आर्ग्यूमेंट है और उसे अब याद रखना क्योंकि वो जजमेंट के टाइम पर मैं उसको इलेबोरेट भी कर दूंगा। तो शादान फरासत यहाँ पर क्या कहते हैं, वो कहते हैं ठीक है आर्टिकल नाइनटीन वन ए जो कि मुझे freedom of speech and expression देता है, मैं मानता हूँ कि वो एक एब्सोल्यूट राइट नहीं है, उसे रोका जा सकता है, सरकार चाहे तो रोक सकती है, लेकिन किस ग्राउंड पर रोक सकती है? सिर्फ उन्हीं ग्राउंड्स पर जो कि आर्टिकल नाइनटीन क्लॉज टू में दिए हुए हैं। और सरकार कह रही है कि ये जो स्कीम है ये तो ब्लैक मनी कर्ब करने के लिए लाए गए हैं, पर ब्लैक मनी कर्ब करना तो मेरे freedom of speech and expression को रोकने के लिए राइट है ही नहीं, कोई रिस्ट्रिक्शन है ही नहीं आर्टिकल नाइनटीन टू में। एंड अब आपने क्योंकि पिटिशनर्स की साइड सुन ली है तो अब थोड़ा दूसरी साइड भी सुने, यानी कि यूनियन ऑफ इंडिया की साइड। एंड इस मैटर में यूनियन ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे थे अटॉर्नी जनरल और उनके साथ थे सॉलिसिटर जनरल। अब देखिए यहाँ पर अटॉर्नी जनरल ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग आर्ग्यूमेंट ली थी, जो कि जब ये हुई थी तब बहुत वाइडली मीडिया में रिपोर्टेड थी। और वो आर्ग्यूमेंट ये थी कि उन्होंने कहा कि ठीक है, हम ये मान लेते हैं कि Supreme Court ने राइट टू नो जो है वो एक डिराइव किया हुआ है राइट आर्टिकल नाइनटीन वन ए के तहत, ये बात हम मान लेते हैं, लेकिन जो वो राइट टू नो का राइट है वो एक जनरल राइट नहीं है, वो स्पेसिफिक राइट Supreme Court ने डिराइव किया था इस कॉन्टेक्स्ट में कि वोटर्स को जो उनके कैंडिडेट्स हैं उनके जो क्रिमिनल एंटीसीडेंट्स हैं वो सब पता होने चाहिए। लेकिन इस राइट को अब इतना एक्सटेंड नहीं किया जा सकता कि ये बोल दिया जाए कि सिटीजन्स के पास जनरल राइट टू नो है और specifically general right to know about political funding है, क्योंकि वो राइट सिटीजन्स के पास नहीं है किसी भी Supreme Court जजमेंट द्वारा।
I suppose that uh, the issue of penumbral rights, when reading into 19(1)(a) in the context of general right to know about political funding, may be misconceived.
And इसके बाद सॉलिसिटर जनरल ने भी एक आर्ग्यूमेंट ली और वो आर्ग्यूमेंट बहुत इंटरेस्टिंग थी, पिछली वाली से भी इंटरेस्टिंग थी और एक लेवल ऊपर की थी। उन्होंने ये कहा कि चलो मान लेते हैं कि आर्टिकल नाइनटीन वन ए के तहत सिटीजन्स के पास राइट है जानने का कि पॉलिटिकल पार्टीज को कौन फंड कर रहा है, लेकिन जो डोनर है, जो पॉलिटिकल पार्टीज को कंट्रीब्यूट कर रहा है, उसके पास भी तो एक फंडामेंटल राइट है और वो भी इसी Supreme Court से आया है और Supreme Court ने आर्टिकल 21 में उसे राइट टू प्रिवेसी का राइट दिया हुआ है, तो उस राइट को भी तो बैलेंस करना पड़ेगा ना। एंड ये राइट जो है इसे बैलेंस करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर कोई व्यक्ति किसी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट कर रहा है और उसे बताना पड़ रहा है, एनोनिमिटी नहीं दी जा रही उसे कि उसने डोनेट किया है, तो बाकी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो उसके अगेंस्ट रेट्रीब्यूशन के मेथड यूज़ करेंगी। एंड अगर ऐसा होता है तो फिर डोनर कभी प्रेफर नहीं करेगा कि वो बैंकिंग के थ्रू जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन्हें डोनेट करे, क्योंकि उसे पता है कि उसका नाम जो है वो बाहर आ जाएगा, इसलिए वो हमेशा प्रेफर करेगा क्योंकि वो कैश दे। और इसी प्रॉब्लम को ही तो सॉल्व करने के लिए Electoral Bonds लाए गए।
Scheme, the Lordships would find that anything else other than keeping it confidential will not be able to address the problem of victimization, and victimization incentivizes payment by cash.
और अब फाइनली क्योंकि आपने दोनों साइड की आर्ग्यूमेंट सुन लिया, तो अब हम चलते हैं Supreme Court ने क्या कहा, जजमेंट क्या थी।
लेकिन उससे ही पहले आपको एक बात और समझनी होगी कि मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ आर्टिकल नाइनटीन वन ए की देर से, और आर्टिकल नाइनटीन वन ए आप पढ़ेंगे तो वहाँ लिखा है freedom of speech and expression की बात हो रही है, वहाँ right to know, right to information की तो बात ही नहीं हो रही। लेकिन ये पूरा केस आप देखेंगे तो right to know, right to information पे ही चली जा रहा है। तो देखिए ऐसा होता है कि संविधान बना था हमारे देश में 1950 में, यानी लागू हुआ था 1950 में, और उसके बाद से जितने जितने केसेस Supreme Court आते गए तो Supreme Court जो है वो फंडामेंटल राइट्स को एक्सपैंड करते गए, और इसी एक्सपेंशन का नतीजा है कि वो freedom of speech and expression जो है उसमें इंक्लूड कर दिया गया है राइट टू इन्फॉर्मेशन और राइट टू नो भी। और इस पर्टिकुलर केस में Supreme Court ने अपनी जजमेंट में इस राइट को और एक्सपैंड कर दिया है, क्योंकि उन्होंने अपनी पुरानी जजमेंट्स को एनालाइज करते हुए इस कंक्लूजन पे वो आ चुके हैं कि right to know about political funding भी एक फंडामेंटल राइट है, और वो Electoral Bonds की जो स्कीम है वो क्लियरली इस राइट को, यानी कि आर्टिकल नाइनटीन वन ए से मिले हुए राइट को वॉयलेट कर रही है। बट अगर अब आपको लग रहा है कि ये इशू तो खत्म, क्योंकि Supreme Court ने कह दिया कि हमारे पास राइट है और राइट वॉयलेट हो रहा है, लेकिन आपको ये याद करना होगा कि मैंने आपको ये चीज़ बताई थी कि आर्टिकल नाइनटीन वन ए की जो पावर है, या आर्टिकल नाइनटीन वन ए से जो राइट्स मिल रहे हैं, या आर्टिकल 19 से भी जो राइट्स मिल रहे हैं, उन सब पर भी लिमिटेशंस हैं। वो लिमिटेशंस कहाँ है? आर्टिकल 19(2 में। तो इसे चेक कैसे किया जाएगा कि एक राइट वायलेट हो रहा है, उन लिमिटेशंस के साथ हो रहा है या नहीं? इसे चेक किया जाता है डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी के तहत। पर मैं अभी आपको डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी में नहीं लेके जा रहा क्योंकि मुझे लग रहा है कि कुछ लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए आप इसको बेसिकली ऐसे समझिए कि आर्टिकल 19(2 में जो ग्राउंड्स दिए हैं उनके अलावा कोई ग्राउंड यूज़ नहीं हो सकता freedom of speech and expression को रिस्ट्रिक्ट करने के लिए। और उनमें जो 7 ग्राउंड्स हैं उसमें ब्लैक मनी कर्ब करना नहीं आता, इसीलिए Supreme Court ने कहा कि ये डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी का जो टेस्ट है वो भी फेल हो रहा है, और यहाँ पर इस इशू को डिसाइड कर दिया पिटिशनर्स के फेवर में, यानी कि बता दिया कि ये जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल है।
The Electoral Bond Scheme and the impugned provisions to the extent that they infringe upon the right to information of the voter by anonymizing contributions through electoral bonds are violative of Article 19(1)(a). We have applied the proportionality standard to determine if the infringement of the right to information is justified.
तो अब देखिए, क्योंकि पहला इशू खत्म हो गया तो अब आ जाते हैं दूसरे इशू पे। अब दूसरा इशू ये था कि जो सेक्शन 182 था कंपनीज एक्ट का, जिसमें अमेंडमेंट आई थी, जिसकी वजह से अनलिमिटेड कॉर्पोरेट फंडिंग अलाउ हो गई थी, क्या वो आर्टिकल 14 को वायलेट कर रहा है और साथ ही संविधान का जो मूल ढांचे का प्रिंसिपल है फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, उसे भी वायलेट कर रहा है या नहीं। एंड इस पर्टिकुलर इशू पे पिटिशनर की तरफ से जो आर्ग्यूमेंट थी वो बहुत इंटरेस्टिंग थी, और मेरी फेवरेट पर्सनल आर्ग्यूमेंट जो थी वो थी एडवोकेट निजाम पाशा द्वारा। और उन्होंने यहाँ पे क्या आर्ग्यू किया कि जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लॉज हैं इंडिया में, बेसिकली अगर इंडिया में किसी चाइनीज़ कंपनी को इन्वेस्टमेंट करनी है तो ऐसा ही हो सकता है कि वो सिर्फ एक इंडियन कंपनी बना लें और इंडियन रजिस्टर्ड कंपनी है तो वो इन्वेस्टमेंट कर लेंगे। गवर्नमेंट चेक करती है कि चाहे कंपनी इंडिया में रजिस्टर्ड है लेकिन इसका जो एक्चुअल बेनिफिशियल ओनर है वो कौन होगा, और अगर वो चाइना में है तो फिर वो यहाँ इन्वेस्टमेंट ऐसे नहीं कर सकते, उनके लिए डिफरेंट प्रोसीजर चलता है। लेकिन Electoral Bonds के केस में क्या है कि अगर कंपनी इंडियन रजिस्टर्ड है, अब वो चाहे किसी की भी हो, बाहर से कोई भी चला रहा हो, वो अगर पॉलिटिकल डोनेशन देना चाहती है तो दे सकती है Electoral Bond के थ्रू, और ये जो है क्लियरली आर्बिट्ररी है और article 14 of the Indian constitution को वायलेट करता है।
Clause number 3, which is eligibility to purchase and encashment of electoral bonds. I'm reading it out. This, the bond under this scheme may be purchased by a person who is a citizen of India or incorporated or established in India. So, Lordship, the only test for a company is that it should be incorporated or established in India. In all other financial reg-, regula-, regulations, Lordship, I will po-, point out that there is a concept of beneficial ownership where if beyond a certain percentage there is foreign ownership in that entity, it is treated like a foreign source.
But here, to purchase an electoral bond, as long as the company is incorporated in India, it is an eligible purchaser. And Lordship, what this results in is the absurdity that while we do not permit investment by an entity which has 51% foreign shareholding, we don't, we don't permit that entity to, to invest in a company which, say, deals in the media, because we don't want foreign control of our media. But we have no problem in allowing such a company to purchase bonds and transfer to political party and therefore, uh, in, in, in that sense, invest in an uh, entity that runs the country.
And यहाँ पर सीनियर एडवोकेट Kapil Sibal की भी आर्ग्यूमेंट्स थी। उनकी आर्ग्यूमेंट फंडामेंटली ये थी कि जो ये अमेंडमेंट की गई है कंपनीज एक्ट के सेक्शन 182 में, इसकी वजह से अब जो लॉस मेकिंग कंपनीज हैं वो भी आके डोनेट कर सकती हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, जो कंपनी प्रॉफिट में भी है वो अपने प्रॉफिट से ज़्यादा भी डोनेट कर सकती हैं, जो कि एक्चुअली में हुआ अभी बाद में पता चला। तो लॉजिकली आप खुद भी सोचेंगे इस बात को कि कंपनी ऐसा कोई क्यों करेगी, वो अपने प्रॉफिट से ज़्यादा क्यों करेगी, या फिर कोई कंपनी जो लॉस में है वो क्यों डोनेशन देने आएगी। ऑब्वियसली या तो वो शेल कंपनी है या फिर वो कहीं और से पैसा लेकर आ रहे हैं। एंड फाइनली Kapil Sibal ने इतना भी कहा कि जो कैपिटल होता है ना, पैसा, वो इन्फ्लुएंस लेके आता है।
That capital and influence go together. Well, no, nobody can doubt that proposition.
और जब कोई किसी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट करता है तो उसको मिल जाता है उस पॉलिटिकल पार्टी का एक्सेस। यानी कि अगर मैं रूलिंग पार्टी को डोनेट कर रहा हूँ तो जो उनकी पॉलिसीज़ वो फ्रेम करेंगे उधर मैं आकर थोड़ी इन्वॉल्वमेंट दे सकता हूँ। और इसे कहते हैं क्विड प्रो क्यू, यानी कि मैंने पैसे दिए और मैंने पॉलिसी को इन्फ्लुएंस कर दिया, जो कि क्लियरली वॉयलेट कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशन के मूल ढांचे को, आर्टिकल 14 को, और फ्री एंड फेयर इलेक्शन का जो पूरा प्रोसेस है उसे भी।
Because all business will actually be attracted towards this scheme, because this is one way of getting access. I, I just pardon me for saying so from personal experience. If people donate, we know who's donated. He will give me a call and say, sir, I want to come over. I will hear him. But if I don't know his name, who is donated, I won't listen. I mean, like, how many calls will I answer?
और इसी के साथ सीनियर एडवोकेट प्रशांत भूषण की भी यहाँ पर आर्ग्यूमेंट्स थी, जो कि पिछली आर्ग्यूमेंट्स का एक तरीके से एक्सटेंशन ही थी। और उनका कहना यह था कि देखिए ये कॉर्पोरेट फंडिंग जो हो रही है पॉलिटिकल पार्टीज़ की, ये हो तो लेने देने के लिए ही रही है। यहाँ पर जो कॉर्पोरेट्स हैं वो बेसिकली पॉलिटिकल पार्टीज़ से पॉलिसी में इन्फ्लुएंस कराना चाहते हैं, और अगर उन्हें पॉलिसी को इन्फ्लुएंस कराना है तो वो ऑब्वियसली उसी पॉलिटिकल पार्टी को फंडिंग करेंगे जो कि पावर में है, चाहे वो सेंटर में हो चाहे वो स्टेट में हो। और अगर ऐसा होता है तो बाकी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके लिए ये बात अगेंस्ट जा रही है उनके, और इसीलिए फ्री एंड फेयर इलेक्शन का जो प्रिंसिपल है वो वायलेट हो रहा है।
Almost all the bonds have been received only by parties in power. More than 50% have been received only by the ruling party at the center, and the rest have been received only by the ruling party in the states. Virtually nothing, not even 1% has been received by opposition parties which are not ruling in the center or at the states.
And senior advocate Prashant Bhushan की ये वाली जो आर्ग्यूमेंट थी वो इतनी सॉलिड आर्ग्यूमेंट थी कि बाद में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने सॉलिसिटर जनरल को भी इस पर क्वेश्चन किया था।
Why is it, uh, according to you, why is it the norm that the ruling party is making the substantial part of the donations? What's the reason for it?
I, I, I would not be able to hazard a guess, but the figures show that whoever was ruling party, either in the state or in the center, not possibly, possibly, this is my assistance.
Whoever gives, gives with an expectation, right?
Please, I'll, I'll just tell your lordships how the things work. And this is my reply, not government's reply.
Yes.
This is my assistance to your lordships. Generally, not every political party has their programs and policies, etc. They have their working style, which are distinct, and all people, my lord, they have confined their arguments to corporations or companies, but they are individuals, contractors, financing entity, etc. They know the working style. They know their business style. That if this uh, party forms the government, it would be beneficial, then we'll be able to be comfortable with them because there is less of red tapism, somewhere it is more of a red tapism, etc., etc. Lord, what is running in the mind of the uh, Lord, this uh, donor, donor, Lord, is not possible. But Lord, by and large, they decide based upon their interest. Obviously, Lord, they, they are not doing a charity.
हालांकि सीनियर एडवोकेट प्रशांत भूषण की आर्ग्यूमेंट्स खत्म होने के बाद अब आई थी बारी यूनियन ऑफ इंडिया की इस पर्टिकुलर इशू पर रिस्पॉन्ड करने की, और इसमें अटॉर्नी जनरल की एक सबमिशन आई और वो सबमिशन ये थी कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो फ्री सोसाइटी का ही प्रोडक्ट है और उनके पास ये राइट है और उन्हें वो राइट देना भी चाहिए कि वो अपने अफेयर्स को प्रॉपरली एडमिनिस्टर कर सकें और वो डिसाइड करेंगे कि उनको कहाँ से फंडिंग आनी है या नहीं। एंड इसके बाद सॉलिसिटर जनरल की भी आर्ग्यूमेंट थी। उनका कहना यह था कि जो 7.5% की लिमिट लगाई हुई थी कॉर्पोरेट फंडिंग पहले, उसे हटाया इसलिए गया ताकि शेल कंपनीज रुक सकें और जो बाकी कॉर्पोरेट डोनर्स हैं जो कि 7.5% से ज़्यादा डोनेट करना चाहते थे अपने प्रॉफिट के, उन्हें कोई रोक टोक ना हो। और फाइनली सॉलिसिटर ने यह भी सबमिट किया कि ये सब जो अमेंडमेंट्स लाई गई हैं बेसिकली इकोनॉमिक पॉलिसी का मैटर है और इकोनॉमिक पॉलिसी में गवर्नमेंट के पास बहुत वाइड पावर्स होती हैं एंड जस्ट because कुछ मिसयूज हो सकता है तो ये ग्राउंड पर कोर्ट्स को इकोनॉमिक पॉलिसी के मैटर्स में इंटरवीन नहीं करना चाहिए। और फाइनली दोनों साइड की आर्ग्यूमेंट सुनने के बाद Supreme Court इस कंक्लूजन पे आया कि जो ये अमेंडमेंट लाई गई है जिससे अनलिमिटेड कॉर्पोरेट फंडिंग अलाउ की जा रही है, ये भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल है क्योंकि ये आर्टिकल 14 ऑफ the constitution को वायलेट कर रही है। पर कोर्ट ने इसके लिए क्या रीजनिंग दी वो भी समझिए। तो देखिए, अब जैसे मैंने आपको बताया था कि फंडामेंटल राइट्स जो है ना वो जब से कॉन्स्टिट्यूशन बना है तब से वो एक्सपैंड किया जा रहा है Supreme Court. तो आर्टिकल 14 को भी Supreme Court ने एक्सपैंड किया है और उसमें से एक प्रिंसिपल निकाला है, उसे कहते हैं principle of manifest arbitrariness. And इस प्रिंसिपल को अगर मैं आपको सिंपल भाषा में समझाऊं तो ये है कि अगर कोई लॉ देख के Supreme Court को लगता है कि
सेंस है इस बात की?
तो वो ऐसे मैटर में ऐसे लॉज को स्ट्राइक डाउन करने की पूरी ताकत रखते हैं। एंड इस बात को जज करने के लिए कि कोई लॉ मैनिफेस्टली आर्बिट्री है या नहीं, कोर्ट बेसिकली चेक ये करते हैं कि जो लॉ है उसके जो पर्पज़ हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यू से अलाइन कर भी रहे हैं या नहीं। एंड Supreme Court ने इस केस में क्लियर कर दिया कि ये जो अमेंडमेंट लाई गई है जिसकी वजह से अनलिमिटेड कॉर्पोरेट फंडिंग अलाउ हो रही है, ये मैनिफेस्टली आर्बिट्री है। और ऐसा इसलिए क्योंकि अनलिमिटेड कॉर्पोरेट फंडिंग की वजह से जो कॉर्पोरेट्स हैं उनका गवर्नेंस में बहुत ज़्यादा रोल बढ़ जाएगा और स्पेशली ये लॉस मेकिंग कंपनीज और जो कंपनीज अपने प्रॉफिट से भी ज़्यादा पैसे देंगी उनका क्लियर गोल पॉलिसी को इन्फ्लुएंस करना ही है और फ्री एंड फेयर के इलेक्शंस को ये क्लियरली डिसरप्ट कर रहा है।
The amendment to Section 182 of the Companies Act, permitting unlimited political contributions to companies, or it should be by companies, is manifestly arbitrary for the following reasons. A. The ability of a company to influence the electoral process through political contributions is much higher when compared to that of an individual. A company has a much graver influence on the political process, both in terms of the quantum of money contributed to political parties and the purpose of making such contributions. Contributions made by individuals have a degree of support or affiliation to a political association. However, contributions made by companies are purely business transactions made with the intent of securing benefits in return.
और अब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के इन फाइनल रिमार्क्स के साथ ये जजमेंट यहाँ समाप्त होती है और इस जजमेंट के समाप्त होने के साथ ये वीडियो भी मोर और लेस यहाँ समाप्त होती है। एंड अब अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो I hope जो मैंने गारंटी ली थी इस वीडियो के स्टार्टिंग में वो पूरी हो गई होगी और आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। और अगर आपको कुछ नया सीखने को मिला है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को आपने एंड तक देखा ये भी मुझे ज़रूर बताएं। कोई भी आपका फीडबैक हो वो भी मुझे बताएं। अब मिलते हैं अगली वीडियो में।